जय हिंद प्यारे दोस्तों, सभी को राम राम। आप सभी का हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश जेबीटी टेट 2023 के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है, हम Psychology से रिलेटेड Most important Questions को डिस्कस कर रहे हैं। तो दोस्तों, इसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज मैं आप सभी के लिए Psychology से रिलेटेड प्रैक्टिस सेट नंबर 2 लेके आया हूं। तो मुझे उम्मीद है आप इस वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक बन रहेंगे। तो चलिए प्यारे दोस्तों, माँ सरस्वती का नाम लेकर इस मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो को स्टार्ट किया जाए। जय माँ सरस्वती। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे पहला क्वेश्चन कौन सा है, किसके अनुसार वातावरण व्यवहारिक शक्ति है जो कि हमें प्रभावित करती है। अब हम सभी इस चीज़ से एग्री हैं कि कहीं ना कहीं हमारे आसपास का जो वातावरण है वो हमारी लाइफ को प्रभावित करता है। जो हमारे आसपास का वातावरण है उसी में हमारे पेरेंट्स आते हैं, उसी में हमारी फैमिली आती है और उसी में हमारे आसपास का सारा समाज आता है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो मिलके हमारी लाइफ को प्रभावित करती हैं। लेकिन हमें इस चीज़ का नहीं पता कि ये जो स्टेटमेंट है वो ऑफिशियल तौर पे किसके द्वारा दी गई थी। तो दोस्तों right answer will be option B Ross. ये जो स्टेटमेंट है वो रोस के द्वारा दी गई है। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 2 की बात करेंगे। मनोवैज्ञानिक फ्राइड के अनुसार इदम का आधार आप किसे मानोगे? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने इसको जरूर नोट करना है। राइट आंसर will be सुख को, जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल ही सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 3 की बात करेंगे। वंशानुक्रम डैश व्यक्तिगत गुणों का योग है। क्या पूछा जा रहा है, जो वंशानुक्रम है वो कौन से व्यक्तिगत गुणों का योग है? नाम से स्पष्ट हो रहा है वंशानुक्रम। अब देखिए दोस्तों, कुछ ऐसे गुण होते हैं जो कि हमें हमारे वंश से मिलते हैं, जहां हमें अपने पेरेंट्स से मिलते हैं, जहाँ कि दादा दादी से मिलते हैं। तो ये जो प्रोसेस है इसको हम वंशानुक्रम कहते हैं और इसमें जो व्यक्तिगत गुण है वो जन्मजात होते हैं। ठीक है दोस्तों, जो चीजें हमें वंश से मिल रही है वो नेचुरल सी बात है, वो जन्मजात चीजें ही होंगी। क्वेश्चन नंबर 4 की बात करेंगे। जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के कितने स्तर है या इसकी कितनी अवस्थाएं हैं। अब देखिए दोस्तों, जीन पियाजे ने एक सिद्धांत दिया था जिसको कि हम कहते हैं संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, या कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट। अब देखिए दोस्तों, ये जो संज्ञानात्मक विकास है, अगर हम इसकी डेफिनेशन की बात करें तो इसी को हम अपना बौद्धिक विकास कहते हैं। जब हमारी जो इंटेलिजेंस है उसकी डेवलपमेंट होती है तो कहीं ना कहीं हमारा संज्ञानात्मक विकास हो रहा है। तो ये जो हमारा संज्ञानात्मक विकास है इसको हम बौद्धिक विकास भी कहते हैं। तो जीन पियाजे का क्या कहना था, बच्चे की जो बुद्धि है उसकी डेवलपमेंट अलग-अलग स्टेज में अलग-अलग तरीके से होती है। तो ये जो जीन पियाजे है उसके अनुसार संज्ञानात्मक विकास की कितनी स्टेजेस हैं, right answer will be option C 4। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 5 है, क्या पूछे जा रहा है? पियाजे के अनुसार कौन सी अवस्था में बच्चे की जो लैंग्वेज डेवलपमेंट है वो सबसे तेज होती है? यहाँ पे जो पियाजे की अवस्थाएं हैं वो मैंने सीक्वेंस वाइज रखी हैं। सबसे पहले बात करेंगे संवेदी पेशी अवस्था, जिसको कि हम सेंसरी मोटर स्टेज भी कहते हैं। ये जो स्टेज है जन्म से लेकर दो साल तक होती है, ठीक है। बच्चे के जन्म से लेकर दो साल तक ये जो स्टेज है वो चलती है। अब जन्म से लेकर जो दो साल की स्टेज है इसमें बच्चा मैक्सिमम टाइम सहज क्रियाएं ही करता है, ऐसे काम जो कि इजी हो, जैसे बच्चा घुटनों के बल चल रहा है, अपने पेरेंट्स को पहचान पा रहा है, छोटी छोटी चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहा है, अपने पेरेंट्स की जो आवाज़ है उसको पहचान रहा है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो संवेदीय पेशी अवस्था जो कि दो जीरो से लेकर दो साल तक होती है उसमें करते हैं। उसके अलावा दोस्तों बच्चा जो है वो गामक क्रियाएं भी करता है। बच्चा जो है दोस्तों कभी कुर्सी के साथ कुर्सी के साथ चलने लगता है तो कभी कुर्सी को पकड़ के धकेलने लगता है। तो ये जो सारे गुण हैं, ये जो सारे लक्षण हैं वो हमें संवेदीय पेशी अवस्था में देखने को मिलते हैं। दूसरी हमारी कौन सी स्टेज है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, इसको हम प्री ऑपरेशनल स्टेज भी कहते हैं। इसकी जो एज है दोस्तों वो दो से लेकर सात साल तक होती है, ठीक है। प्री ऑपरेशनल जो स्टेज है कब से लेकर कब तक चलती है? दो से लेकर सात तक। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये जो हमारी प्री ऑपरेशनल स्टेज है दो से लेकर सात साल तक की, इसमें बच्चे की जो भाषा का विकास है वो सबसे ज़्यादा होता है। अब देखिए दोस्तों सात साल तक जो बच्चा है वो स्कूल में दाखिला ले लेता है, फर्स्ट या सेकंड क्लास में पहुंच जाता है, ठीक है दोस्तों। बच्चा छः या सात साल में फर्स्ट क्लास में जाता है और उसी के साथ दोस्तों उसकी जो लैंग्वेज डेवलपमेंट है वो शुरू हो जाती है, क्योंकि उसने एलकेजी में छोटी छोटी जो चीज़ें हैं वो सीखी होती है। उसके बाद यूकेजी में भी कुछ एक चीज़ें सीखता है। उसके बाद दोस्तों फर्स्ट क्लास आती है तो बच्चे के ये जो ये जो हमारे अल्फ़ाबेट है उसके साथ बच्चे को अक्षरों को बनाना सिखाया जाता है। इसी तरह से जैसे जैसे बच्चे की जो एज है वो बढ़ती रहती है, बच्चा अपने आप वो जो अक्षर है उनको शब्दों में पिरोना सीख लेता है। तो कहीं ना कहीं ये जो दो दो से लेकर सात साल की अवस्था है वो बच्चे की लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी में बच्चे का जो भाषा विकास है सबसे ज़्यादा होता है। आगे दोस्तों मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, इसको हम कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज भी कहते हैं। अब ये दोस्तों ये जो स्टेज है वो कब से लेकर कब तक होती है? सात से लेकर ग्यारह साल तक। इसकी दोस्तों सबसे बड़ी विशेषता क्या है? ये जो हमारी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है जो कि सात से लेकर ग्यारह साल तक होती है, इसकी सबसे बड़ी विशेषता क्या है? बच्चे की जो थिंकिंग है दोस्तों मूर, मूर्त बन जाती है, ठीक है। बच्चे की जो सोच है वो मूर्त बन जाती है। मूर्त का क्या मीनिंग होता है? जो सामने की चीज़ है बच्चा उसी के बारे में सोचता है। जैसे देखिए बच्चे के सामने कोई चीज़ पड़ी हो तो बच्चा उसको पूरी तरह से एनालाइज करेगा, ये जो चीज़ है वो ऐसी क्यों है, ऐसी क्यों नहीं है। तो उसके सामने जो भी चीज़ है बच्चा उसमें कोई ना कोई चीज़ ढूंढ लेगा और फिर उसी को एनालाइज करता रहेगा। तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो हमें मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में देखने को मिलती है। साथ ही साथ दोस्तों बच्चे का बच्चे की जो तार्किक शक्ति है उसकी जो तार्किक शक्ति है वो भी बढ़ने लगती है। बच्चा अपने तर्क पे कई कई जो चीज़ें उनको सोल्व करने लगता है। बच्चे की जो कंफ्यूजन्स है वो बच्चा अपने आप ही दूर करने लगता है, ठीक है दोस्तों। तो ये जो चीज़ें है वो हमें थर्ड स्टेज में देखने को मिलती है। आगे हम बात करेंगे फोर्थ स्टेज, जो कि हमारी औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, जिसको कि हम फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज भी कहते हैं। ये जो अवस्था है वो 11 साल से ज़्यादा की जो आयु है उसमें रहती है, ठीक है। जब बच्चा 11 साल के ज़्यादा से उम्र तक हो जाता है तो ये जो अवस्था है वो स्टार्ट हो जाती है। अब इसमें बच्चा क्या करता है, अमूर्त चिंतन करना स्टार्ट कर देता है और बच्चे की जो डिसीजन मेकिंग एबिलिटी है वो भी पूरी तरह से डेवलप हो जाती है। साथ ही साथ बच्चे समस्याओं का समाधान भी करने लगता है और अंकों का, अंकों के साथ भी खेलना शुरू कर देता है। वो पूरी तरह से जो अनुपात है उसको ही पहचानना सीख जाता है, चीज़ों को अच्छी तरह से क्लासीफाई करना सीख जाता है और कौन सी बात सही है कौन सी गलत है इन चीज़ों के बारे में भी अच्छे से समझ जाता है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ क्या है, बच्चा जो है उसका जो चिंतन है वो अमूर्त हो जाता है। अब इसकी मैं आपको एक एग्जाम्पल देना चाहूँगा जो कि आप सभी अपनी लाइफ के साथ भी रिलेट कर पाओगे। अब देखिए दोस्तों, आप में से भी कई ऐसे बॉयज़ होंगे जो कि क्लासरूम में पीछे वाले बेंच में बैठ के ये चीज़ जरूर सोचते होंगे कि क्ला यहाँ हमारे स्कूल में आतंकवादी आ जाए और हम सभी बच्चों को बचाकर या सभी स्कूल को बचाकर हम सभी के सामने हीरो बन जाए। आप में से बहुत सारे ऐसे बॉयज़ होंगे जो कि लास्ट बेंच पे बैठ के ये जो चीज़ है वो ज़रूर सोचते होंगे। तो कहीं ना कहीं ये जो चीज़ है वो हमारी अमूर्त सोच बन रही है, कहीं ना कहीं हम इमेजिनेशन में जा रहे हैं, हम अपने आप ही एक सिचुएशन बना रहे हैं कि आतंकवादी आ जाएं और हम उनको मार दें, ठीक है, और हम सभी के सामने हीरो बन जाए। तो ये जो चीज़ है इसको हम क्या कहते हैं, अमूर्त चिंतन। तो ये जो चीज़ है दोस्तों वो मैक्सिमम 11 साल के जो ज़्यादा एज वाले बच्चे होते हैं उनमें देखने को मिलते हैं, यानी कि सिक्स से लेकर सेवन तक ये जो चीज़ है वो स्टार्ट हो जाती है। और ये जो सारी चीज़ें हैं वो आप सभी को ही पता है बच्चा इसी क्लास में स्टार्ट करता है। तो मुझे उम्मीद है ये जो जीन पियाजे के स्टेजेस है, जीन पियाजे का जो सिद्धांत है उसने जो भी स्टेजेस बताई हैं वो आपको क्लियर हो गई होंगी। अब दोस्तों बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में, कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त चिंतन करता है। अभी हमें दो, अभी हमने दोस्तों पढ़ा कि जो लास्ट वाली स्टेज है उसमें जो बच्चा है वो अमूर्त चिंतन करता है। वो इस तरह से सोचता है कि काश ऐसे होता, मैं ऐसे करता, मैं ऐसे हो जाता। तो ये जो चीज़ है वो आपने समझनी है कि अमूर्त ऐसी सिचुएशन होती है जो कि चीज़ हमारे सामने नहीं है, हम उसी से रिलेटेड एक सिचुएशन बना रहे हैं, उसी से रिलेटेड अपने आप ही एक नाटक बना रहे हैं कि ऐसा होता तो मैं ऐसा करता, ऐसा होता तो मैं ऐसा करता। तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा option number D. Question number seven की बात करेंगे, पियाजे के अनुसार कौन सी अवस्था में बच्चा सहज क्रियाएं करता है। जो इजी वाले काम है, जैसे बच्चा घुटनों के बल चल रहा है, अपने पेरेंट्स को पहचान रहा है, कुर्सी को धकेल रहा है, कुर्सी को खींच रहा है। तो देखिए दोस्तों जो पहली स्टेज है उसमें बच्चा सहज क्रियाएं करता है।
क्वेश्चन नंबर एट की बात करेंगे, बुद्धि लब्धि का सूत्र किसने दिया था? क्या पूछे जा रहे हैं, आईक्यू लेवल को मापने का जो सूत्र है वो किसके द्वारा दिया गया है? अब देखिए दोस्तों, right answer will be William Sternberg. अब यहाँ पे कई बार जो ऑप्शंस है उसमें आपको ये भी देखने को मिलता है स्टर्न, ठीक है, कई बार आपको ऑप्शन में ये चीज़ भी देखने को मिलेगी स्टर्न, अकेला ही स्टर्न, ना विलियम लिखा गया होगा ना उसके आगे बर्ग लगा होगा, क्या लिखा गया होगा? स्टर्न। तो आपने पहचान जाना है, अगर स्टर्न लिखा गया होगा तब भी यही चीज़ है, अगर जब पूरा नाम लिखा गया तब भी यही चीज़ है। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन नंबर डी है वो बिल्कुल ही सही रहेगा। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करेंगे, बुद्धि लब्धि निकालने का क्या सूत्र है, ठीक है, इसका जो फॉर्मूला है, जब हम किसी का आईक्यू लेवल चेक करते हैं तो उसको कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पे फॉर्मूला रहेगा M A upon C A multiply by hundred. इसको किस तरह से लिखते हैं, M A upon C A multiply by hundred, ठीक है दोस्तों। M A means mental age, C A means chromical age, और इस सारे को हम हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब मैं आपको इसका एक क्वेश्चन सोल्व करके बताऊंगा। अब देखिए दोस्तों, मेंटल एज, बच्चा जिस साल की उम्र रखता है। अब देखिए एक जो बच्चा है उसकी जो उम्र है वो पाँच साल है और जो बच्चा है वो सात साल की उम्र रखता है। मान लो बच्चा फर्स्ट में पढ़ता है लेकिन वो थर्ड वाले जो क्वेश्चंस है उनको सोल्व कर रहा है। बच्चे की जो एक्चुअल एज है, जो क्रोमिकल एज है वो हो गई हमारी फाइव, और उसकी जो मेंटल एज है जिस क्लास के वो बारे में सोच रहा है। अब देखिए जब बच्चा सेकंड या थर्ड में जाता है, सेकंड में जाता है, उसकी जो एज है वो सेवन साल हो जाती है। तो बच्चा सेवन सेकंड क्लास के जो क्वेश्चंस है उनको भी सोल्व कर रहा है, तो उसकी जो एज है वो कितनी होगी, सात साल। अब क्या बन रहा है, देखिए उसकी जो मेंटल एज है वो कितनी होगी, सात साल, क्रोमिकल एज कितनी थी, पाँच साल। और इस सारे को दोस्तों हम हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है दोस्तों, बीस पच्चीस सौ। तो यहाँ पे जो बच्चा है उसकी जो आईक्यू लेवल है वो कितना आ रहा है दोस्तों, वन हंड्रेड फोर्टी, ठीक है। तो ये जो आईक्यू लेवल है बच्चे का कितना लिखा है, वन हंड्रेड फोर्टी। इसी तरह से आप किसी भी बच्चे का जो आईक्यू लेवल है वो अच्छे से चेक कर सकते हो। तो इसका जो सूत्र है वो हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल ही सही रहेगा, mental age upon chromical age multiply by hundred. Question number ten की बात करेंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे ये जो हमारा आईक्यू लेवल निकालने का फॉर्मूला है उसमें एक टर्म आई है मेंटल एज, ठीक है, क्या आई है, मेंटल एज। अब ये जो मेंटल एज है, ये जो वर्ड है किसके द्वारा दिया गया है, तो मैं आपको बता दूं ये जो मानसिक आयु वाला वर्ड है, ये जो मेंटल एज वाला वर्ड है वो किसके द्वारा दिया गया है दोस्तों, अल्फ्रेड बिने के द्वारा। अब देखिए दोस्तों यहाँ भी ऑप्शंस को लेके कई बार कंफ्यूजन होती है, कई बार इसको विनेट लिखा गया होता है, ठीक है, बिनेट भी लिखा गया होता है और कई बार ऑप्शन में आपको बिने भी देखने को मिलेगा। तो मैं आपको बता दूं हिंदी में इसे बिने कहते हैं और बात करें अगर हम इंग्लिश की तो इसे विनेट कहते हैं, लेकिन कई बार हिंदी में भी विनेट लिखा गया होता है। तो आपने समझ जाना है सेम ही बंदा है, चाहे आपको ये वाला ऑप्शन देखने को मिले चाहे ये वाला देखने को मिले, आपने उसी को टिक करना है, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, ये जो मेंटल एज की अवधारणा है वो बिनेट के द्वारा कब दी गई थी, उन्नीस में। कब दी गई थी? 1905 में। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 की बात करेंगे। क्या पूछा जा रहा है? भारत में प्रथम मनोवैज्ञानिक कौन थे? जो इंडिया है उसके पहले मनोवैज्ञानिक कौन थे? Right answer will be option A. क्या है? एन एन सेन गुप्ता। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करेंगे, सक्रिय अनुबंध, जिसको कि हम ऑपरेंट कंडीशनिंग भी कहते हैं, ये जो सिद्धांत है किसके द्वारा दिया गया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैक्सिमम टाइम ये जो क्वेश्चन है वो एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। Right answer will be B F Skinner. ये जो सक्रिय अनुबंध का सिद्धांत है वो बी एफ स्किनर के द्वारा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करेंगे, किसके अनुसार बच्चा अपने माता-पिता और आसपास के लोगों की नकल करके भाषा सीखता है? जो बच्चा है अपनी लैंग्वेज कैसे सीखता है? जो उसके माता-पिता बातचीत कर रहे हैं और उसके जो आसपास के लोग हैं वो बातचीत कर रहे हैं। तो ये जो स्टेटमेंट है वो स्किनर के द्वारा ही दी गई है। ठीक है दोस्तों, और आपको मैं एक चीज़ और बता दूं, लैंग्वेज डेवलपमेंट का जो थ्योरी है, लैंग्वेज डेवलपमेंट का जो सिद्धांत है वो चोमस्की के द्वारा दी गई है। तो दोस्तों आपने इस चीज़ को माइंड में रखना है, जहां पे भी आपको लैंग्वेज डेवलपमेंट की बात दिखाई देगी वहां पे अगर सिद्धांत पूछा जाएगा तो वो जो सिद्धांत है वो चोमस्की के द्वारा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करेंगे, अनुकूलित अनुक्रिया जो सिद्धांत है वो किसके द्वारा दिया गया है? ठीक है दोस्तों, क्लासिकल कंडीशनिंग का जो सिद्धांत है वो किसके द्वारा दिया गया है? ये क्वेश्चन भी मैक्सिमम टाइम एग्जाम में पूछा जाता है। Right, right answer will be Pavlov. ठीक है दोस्तों, आगे दोस्तों क्या चीज पूछी जा रही है, किसने अपने पालतू कुत्ते पर प्रयोग किए थे? अब देखिए दोस्तों, जो यहाँ पे मनोवैज्ञानिक है पेवलव, इनके द्वारा ही अपने पालतू कुत्ते के ऊपर प्रयोग किए गए थे। तो दोस्तों आपने ये जो चीजें हैं उनको अपने माइंड में रखना है और कॉपी के ऊपर भी जरूर नोट करना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हम, हमें जो हमारा इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम जो हमारी आईडी है उसके ऊपर भी मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी का नेम वही है जो कि हमारे चैनल का नेम है, HP EXAMS WITH JERRY। तो दोस्तों thank you, जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।